अस्सलाम वालेकुम I hope you all are doing great. आज हम जो अपना टॉपिक करेंगे वो करेंगे sterilization and disinfection which is our last chapter of special bacteriology. जितने भी चैप्टर्स हैं हमने सारे कर लिए। अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी आने वाली वीडियोज़ हैं आपको मिलती रहें और साथ साथ अपडेटेड भी रहें। साथ ही मैं ग्रुप का लिंक शेयर कर रही हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप इस ग्रुप को ज्वाइन करें। यहाँ पर जितनी भी वीडियोज़ होती हैं, लेक्चर्स होते हैं, मैं यहाँ पर अपलोड करती रहती हूँ ताकि साथ साथ आपको मिलते रहें लेक्चर्स और पास्ट पेपर्स और वाइवा क्वेश्चंस की भी हम यहाँ पे प्रैक्टिस करते हैं। So without wasting any time let's start our chapter. Sterilization और डिसइंफेक्शन, आपने ये दो वर्ड्स बहुत कॉमनली सुने होंगे सब जगह, सही है। आपको पता है इनका पर्पस क्या होता है? इनका पर्पस ये है कि ये ट्रांसमिशन को जो है ना प्रिवेंट कर सकें, मतलब रोक सकें माइक्रोब्स टू पेशेंट्स, मतलब जो भी आपके ऑर्गेनिज्म है वो पेशेंट के ऊपर ना आए, उसकी ट्रांसमिशन ना हो सके, तो हम स्टेरिलाइजेशन या डिसइंफेक्शन करते हैं। फिर कुछ हमारे पास स्टैंडर्ड प्रिकॉशंस होती हैं, जैसे कि आपको पता है सबसे पहले हमने अपने हैंड हाइजीन का ख्याल रखना है, रेस्पिरेटरी हाइजीन और कफ एटिक्वेट का ख्याल रखना है, सेफ़ इंजेक्शन प्रैक्टिसेस, मतलब जो भी इंजेक्शन्स वगैरह हम यूज़ कर रहे हैं आपको पता हो कि क्या हो, या तो वो स्टेरलाइज इंजेक्शन्स हों, ऐसा ना हो कि एक पेशेंट के ऊपर यूज़ की हुई इंजेक्शन या निडल आप दोबारा किसी और पेशेंट के ऊपर यूज़ कर लें, या प्रॉपर डिस्पोजल हो नीडल्स का और स्कैल्पल्स का, ठीक है। तो मतलब आप जाहिर सी बात है आप जो है M B B S B D S के स्टूडेंट्स हैं या either you are a student of medical related field, तो आपको ये पता होना चाहिए कि कुछ हमारे पास जो चार बेसिक स्टैंडर्ड प्रिकॉशंस हैं वो क्या होते हैं कोई भी हॉस्पिटल में, किसी भी क्लिनिक में या किसी भी मेडिकल रिलेटेड फील्ड्स के अंदर, कि आपने हैंड हाइजीन का ख्याल रखना है, रिस्पायरेटरी हाइजीन का ख्याल रखना है, सेफ़ इंजेक्शन प्रैक्टिसेस करने हैं, प्रॉपर डिस्पोजल करना है नीडल्स का और स्कैल्पल्स का। अब बेसिकली यहाँ पे दो वर्ड्स हैं, एक है स्टेरिलाइजेशन और एक है डिसइंफेक्शन। तो अब आपको इनकी डेफिनेशन पता होनी चाहिए कि what is sterilization and what is disinfection.
Sterilization का डेफिनेशन क्या है? किलिंग और removal of all micro organisms including bacterial spores which are highly resistant. Sterilization क्या है? ऐसा प्रोसेस जिसके अंदर हम हर किस्म के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को किल कर दें या रिमूव कर दें, इंक्लूडिंग बैक्टीरियल स्पोर्स, जिसके अंदर क्या हो, स्पोर्स भी मौजूद हों, जो कि आपको पता हो कि सबसे ज़्यादा जो हाईली रेजिस्टेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म है या पार्ट है वो क्या है, स्पोर्स हैं, जो कि जिनका टेम्परेचर क्या होता है, हंड्रेड सेल्सियस टेम्परेचर पे भी ये रेजिस्ट कर जाते हैं। तो मतलब अगर हमें स्पोर्स को मारना है ना तो हमें क्या करना होगा, इससे अबव टेम्परेचर देना होगा। तो
सही है। तो जो हमारे पास स्टेरिलाइजेशन है, मतलब जो बैक्टीरियल स्पोर्स होते हैं ना वो हंड्रेड सेल्सियस टेम्परेचर तक रेजिस्ट कर सकते हैं आराम से। तो हम स्टेरिलाइजेशन क्या करते हैं, हंड्रेड से ज़्यादा टेम्परेचर। स्टेरिलाइजेशन किसके अंदर होती है, ऑटोक्लेव के थ्रू होती है।
टेम्परेचर इसका होता है one twenty one Celsius temperature, pressure होता है फिफ्टीन और टाइम होता है फिफ्टीन मिनट्स, पंद्रह मिनट, ठीक है, फिफ्टीन मिनट्स। तो आपने ये सब चीज़ें भी याद रखनी है कि ऑटोक्लेव में हम कितनी देर के लिए रखते हैं, टाइम क्या है उसका, टेम्परेचर क्या है और इसका प्रेशर क्या है। ये आपसे वाइवा में भी पूछा जाता है और बी सी क्यूज़ में भी, ठीक है। स्टेरिलाइजेशन समझ आ गया। अब दूसरा प्रोसेस होता है डिसइंफेक्शन। दो डेफिनेशन है, स्टेरिलाइजेशन और डिसइंफेक्शन। डिसइंफेक्शन क्या है आपके पास कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का किल करना, बट उसके अंदर बैक्टीरियल स्पोर्स किल नहीं होंगे। जो डिफरेंस आता है स्टेरिलाइजेशन और डिसइंफेक्शन में वो यही है कि इसके अंदर भी सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स किल हो जाएंगे, इसके अंदर भी सारे हो जाएंगे, मगर इसके अंदर बैक्टीरियल स्पोर्स तक किल हो जाते हैं, लेकिन इसके अंदर बैक्टीरियल स्पोर्स किल नहीं होते हैं। अब आपके पास दो यहाँ पर एक टर्म्स यूज़ की गई हैं, डिसइनफेक्टेंट और एंटीसेप्टिक्स। ये आपसे पूछते हैं कि what are the difference between disinfectants and antiseptics and what is the definition of these two terms.
So disinfectant की डेफिनेशन आपके पास क्या है, डिसइंफेक्शन क्या, डिसइनफेक्टेंट सॉरी क्या होता है, ऐसा केमिकल जो कि हमारे पास क्या करता है कि ये किल कर देता है जो भी माइक्रोब आएगा, जो भी ऑर्गेनिज्म आएगा स्किन सरफेस पर, ठीक है। जो जबकि जो एंटीसेप्टिक्स होते हैं ना वो क्या करते हैं, chemicals use to kill micro organisms on the surface of skin and mucous membranes. Surface of skin पर भी और सिर्फ सरफेस ऑफ स्किन पे नहीं बल्कि म्यूकस मेम्ब्रेन्स के ऊपर भी, ये कहलाते हैं एंटीसेप्टिक्स। डिसइनफेक्टेंट क्या हो गए, जैसे हमारे पास इथेनॉल हो गया, आयोडीन हो गया, जो कि हम आपने देखा होगा जब हम इंजेक्शन्स वगैरह यूज़ करते हैं तो उस टाइम पे हम उस सरफेस को क्या कर देते हैं, क्लीन करते हैं आई उससे इथेनॉल से, सही है। तो आपके पास क्या है, ये कहला रहे हैं डिसइनफेक्टेंट। और एंटीसेप्टिक्स क्या हैं, जो कि नॉट सरफेस ऑफ स्किन पे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को किल करें बल्कि म्यूकस मेम्ब्रेन्स पर भी किल करें।
जो स्टेरिलाइजेशन और डिसइंफेक्शन है ना वो दो तरीके से होगी। एक तो हमने पहले सबसे पहले इन दोनों की डेफिनेशन देख ली, फिर हमने डिसइनफेक्टेंट की डेफिनेशन देखी और एंटीसेप्टिक की डेफिनेशन देखी। नाउ इनके स्टेप्स पर आते हैं। तो केमिकल एजेंट्स के थ्रू भी हम करते हैं, फिजिकल एजेंट्स के थ्रू भी। पहले फिजिकल एजेंट्स देख लेते हैं, ये थोड़ा आसान है। हीट, रेडिएशन और फिल्ट्रेशन। हीट पे दो किस्म की होती है, मॉइस्ट हीट और ड्राई हीट। मॉइस्ट हीट में ऑटोक्लेव आता है, पेस्चराइजेशन होती है और एक और थर्ड होता है बॉइलिंग। फिर केमिकल एजेंट्स में आए तो केमिकल एजेंट्स तीन तरीके से काम करते हैं। सबसे पहले तो disruption of cell membrane, cell membrane को जो डिस्टर्ब कर देंगे वो, फिर मॉडिफिकेशन ऑफ प्रोटीन्स या मॉडिफिकेशन ऑफ न्यूक्लिक एसिड। तो इनके नाम आपको याद करने की ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है कि अल्कोहल किस कैटेगरी में आ रहा है और वो कौन सी कैटेगरी में आ रहा है, लेकिन आपको क्लासिफिकेशन अगर आपसे कोई पूछ ले वाइवा में तो आपको ये पता होना चाहिए कि केमिकल एजेंट्स और फिजिकल एजेंट्स में क्या क्या चीज़ आ रही है। मोस्टली फिजिकल एजेंट्स का पूछते हैं, ठीक है। और फिर हीट का पूछेंगे कि हीट की क्या टाइप्स होंगी, तो मॉइस्ट हीट, ड्राई हीट, फिर मॉइस्ट हीट में तीन है, ऑटोक्लेव, पेस्चराइजेशन एंड बॉइलिंग। ने केमिकल एजेंट्स के लिए ये वाला चार्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसको आपने याद रखना है। एज it is इसके ई एम क्यूज़ आते हैं, बी सी क्यूज़ आते हैं और वाइवा में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है।
ई एम क्यू मैं कोशिश करूँगी कि मैं इस वीडियो के एंड में ऐड करूँ ताकि आपको पता चल जाए और आपको सॉल्व करना भी आ जाए कि किस तरीके से इस चार्ट में से ई एम क्यू आया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले देखें हम, अब यहाँ पे मिक्स लिखे हुए हैं कि कौन सा सेल मेम्ब्रेन को डिस्टर्ब कर रहा है, कौन मॉडिफाई कर रहा है, वो सब नहीं लिखा हुआ। जो इम्पॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो देख लें। डिसइनफेक्टेंट जो कि सर्जन्स हैंड मतलब जो सर्जन्स हैं ना वो अपने हाथों पे लगाते हैं प्रायर टू सर्जरी, सर्जरी से पहले, तो वो है क्लोरहेक्सिडीन। फिर सर्जिकल साइट पर जो लगाया जाता है वो होता है आयोडोफोर, सही है। अब जो स्किन पर लगाया जाता है क्या बिफोर वेनिपंक्चर या इम्यूनाइजेशन, जैसे निडल्स वगैरह या सिरिंज वगैरह लगाते हुए, तो वो हम इथेनॉल लगाते हैं। फिर ब्लड कल्चर लेते हुए जो लगाते हैं वो हम वही सेवेंटी परसेंट इथेनॉल, आयोडोफोर या क्लोरहेक्सिडीन लगाते हैं। ये वाला इतना कोई ख़ास इंपॉर्टेंट नहीं है। फ्लोर वगैरह को साफ़ करने के लिए हम जो है बेंज़लकोनियम क्लोराइड यूज़ करते हैं। स्टेथोस्कोप वाला इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो इथेनॉल यूज़ करते हैं उसको भी, स्टेथोस्कोप को डिसइनफेक्टेंट करने के लिए। वुंड्स को क्लियर क्लीन करने के लिए हम हाइड्रोजन पेरोक्साइड करते हैं। बर्न वॉन्ड्स के लिए हम सिल्वर सल्फाडायजीन यूज़ करते हैं। फिर आपके पास जो हीट सेंसिटिव मटेरियल्स होते हैं, जैसे कि एंडोस्कोप्स हो गए, रिस्पायरेटरी थेरेपी इक्विपमेंट्स हो गए, जितनी भी ऐसी चीज़ें जो कि हीट सेंसिटिव है, मतलब हम उनको ऑटोक्लेव नहीं कर सकते। ऑटोक्लेव का तो आपको पता है ना कि हीट की कैटेगरी में आ रहा है, तो जितने भी हीट सेंसिटिव मटेरियल्स हैं उसमें हम इथाइलिन ऑक्साइड या ग्लूटरल एल्डिहाइड यूज़ करेंगे। और जो नॉन हीट सेंसिटिव मटेरियल्स हैं, जैसे कि सर्जिकल गाउन्स हो गए, ड्रेप्स हो गई, या कोई भी ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो कि नॉन हीट सेंसिटिव है, तो हम उसको ऑटोक्लेव के थ्रू यूज़ करते हैं। तो आपके पास ये वाला चार्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत अच्छे से आप करिएगा, साथ में इसका ई एम क्यू भी मैं कर रही हूँ। अच्छा, अब आ जाएँ हीट वाले टॉपिक के ऊपर, सही है। तो हीट आपने देख लिया, ये फिज़िकल एजेंट है और इसमें हम तीन देखते हैं, मॉइस्ट हीट में तीन होते हैं और ड्राई हीट होता है, सही है। मॉइस्ट हीट में क्या है, ऑटोक्लेव है, बॉइलिंग है और पेस्चराइजेशन है। इनके पर्पस देख लेते हैं कि किस किस के लिए यूज़ करें हम। जो ऑटोक्लेव होता है वो हम यूज़ करते हैं, ऑटोक्लेव हम यूज़ करते हैं किसके लिए, नॉन सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स के लिए या नॉन हीट सेंसिटिव इंस्ट्रूमेंट्स के लिए। ये ऑटोक्लेव आपके पास आ गया नॉन हीट सेंसिटिव इंस्ट्रूमेंट्स, इसके लिए हम इस पर्पज़ के लिए ऑटोक्लेव करते हैं। इसका टेम्परेचर आपके पास क्या था, हमने पढ़ा था 121 सेल्सियस टेम्परेचर था, प्रेशर आपके पास 15 पाउंड था और टाइम भी आपके पास 15 मिनट्स था। फिर आ जाए हम बॉइलिंग पर, तो बॉइलिंग हम करते हैं वाटर बोर्न ऑर्गेनिजम्स, मतलब जो पानी के अंदर ऑर्गेनिजम्स होंगे ना, ठीक है, बॉइलिंग हम करें वाटर बोर्न ऑर्गेनिजम्स के लिए। और इसका आपके पास टेम्परेचर जो होता है वो मैं आपको बताती हूँ, यहाँ से देख लें। आपके पास जो ड्राई हीट मतलब जो बॉइलिंग का टेम्परेचर होगा वो आपके पास आपको पता है कि हंड्रेड टेम्परेचर यूज़ किया जाता है, ठीक है।
फिर आज हम पेस्चराइजेशन पे। अभी जो पेस्चराइजेशन है, ये पेस्चराइजेशन आपके पास दो किस्म की होगी, एक नॉर्मल और एक होती है फ्लैश पेस्चराइजेशन। जो नॉर्मल पेस्चराइजेशन है, अच्छा पेस्चराइजेशन दोनों का ही, चाहे वो नॉर्मल हो या फ्लैश हो, दोनों का होता है मिल्क बोर्न ऑर्गेनिज्म, जैसे कि दूध वगैरह के अंदर जो हमारे पास ये होता है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, जैसे हम दूध को बॉईल करते हैं तो ये आपके पास क्या कहलाता है, ये प्रोसेस पेस्चराइजेशन कहलाएगा, ठीक है। अब ये आपके पास जो आपके पास नॉर्मल पेस्चराइजेशन है वो उसका टेम्परेचर होता है सिक्सटी और ये टाइम के होते हैं थर्टी मिनट्स के लिए। और जो फ्लैश है ना वो आपके पास टाइम होता है सेवेंटी टू क्या नाम है टेम्परेचर और टाइम होता है फिफ्टीन सेकेंड्स, ठीक है। ऑटोक्लेव हो गया, बॉइलिंग हो गई, पेस्चराइजेशन हो गई। फिर आपके पास रेडिएशन, तो आपको रेज़ का पता है, यूवी रेज़, एक्स रेज़ या जो भी आपके पास अल्ट्रावायलेट रेज़ हो गई, इंफ्रारेड रेज़ हो गई, जितनी भी रेज़ के टाइप्स हैं उनके थ्रू भी हम ऑर्गेनिजम्स को किल कर सकते हैं। तो आपके पास एक मेथड फिजिकल एजेंट का ये हो गया। दूसरा मेथड आपके पास फिल्ट्रेशन, मतलब आप जो है फ़िल्टर कर लें, मतलब स्टेरिलाइजिंग जो भी वो है केमिकल वगैरह आप उसके अंदर डालें उस चीज़ के अंदर और उसको क्या कर लें, फ़िल्टर कर लें। अच्छा, अब आपने याद रखना है मिल्क बोर्न ऑर्गेनिजम्स कौन से होते हैं, तो आपके पास एम बोविस, सैल्मोनेला, स्ट्रेप्टोकोकस, लिस्टीरिया और ब्रूसीला, ये आपके पास सारे क्या हैं, मिल्क बोर्न ऑर्गेनिजम्स हैं और इनके लिए हम यूज़ करते हैं पेस्चराइजेशन, जो कि दो टाइप्स की होंगी, नॉर्मल और फ्लैश, जिनका टेम्परेचर और टाइम आपने याद रखना। ऑटोक्लेव का टेम्परेचर, टाइम और प्रेशर तीनों चीज़ें याद रखनी है। बॉइलिंग का बस टेम्परेचर याद रखना है और ये वाटर बोर्न ऑर्गेनिजम्स के लिए यूज़ करते हैं। So it's all for sterilization and disinfection chapter. और यहाँ पर हमारा जो है जनरल बैक्टीरियोलॉजी कंप्लीट हो गई। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट अपने लेक्चर में स्टार्ट करेंगे पैरासाइटोलॉजी।